दोस्तों स्वागत आपका टार्गेट एससी 2020 में आज हम डिसकस करेंगे रीजनिंग के कुछ इनपॉर्टेंट कोशन के या कुछ अलग टाइप के कोश्चन के बारे में इससे पहले भी मेरी दो वीडियो रीजिंग के उपर बना चुक्वा है इसी अच्छे कोश्चं के उपर तो आपको यह तो दो वीडियो भी आपको जरूर देखना है और कोश्चंस के काफी रेकिंड वाले को देखों तो यहां पर 18 कैसे आएगा ठीक है यानि इन तीन नंबरों से हमारा 18 कैसे आ सकता है वो बताना है ठीक है तो 9 5 और यानि 9 multiply 5 multiply अगर 4 करें तो हमारा total कितना आएगा multiply करके 180 और 180 को divide कर दें अगर 10 से तो क्या आएगा हमारा 18 आएगा ऐसी हमारा एक बार इसमें logic देख लेते हैं तो 12 हो गया multiply 8 हो गया and multiply 5 हो गया कितना आएगा total करके 480 आएगा और उसको divide कर दिया इन्होंने किस से 10 से यानि तीनों की multiply करके उसके बाद divide करना है 10 से फिर वो नमबर हमारा उपर आएगा यानि 8, 16 कैसे आएगा जब 160 को इन्होंन divide किया होगा कितने से 10 से यानि इन तीनों की multiply करके हमारा कितना आने चाहिए था 160 आने चाहिए अब दीके 8 और 4 कितना हो गया 8 और 4 हमारा हो गया 32 ठीक है 8 और 4 हमारा हो गया 32 तो next नमबर हमारा कौन सा है जिससे multiply करके हमारा 160 बन जाए तो वो नमबर हमारा हो जाएगा 5 ठीक है यानि 32 की अगर multiply हम 5 से करें तो कितना आ जाएगा हमारा 160 और फिर 160 को हम क्य की जा करेंगे डिवाइट 10 करेंगे तो हमारा जाएगा यहां पर सिस्टीन ओंकि तो फस्ट वाले का यह सेकिंड वाला बहुत अच्छा क्यूश्य नई थीक है Two वाले में देखें क्या लिखा है फैली लाइन में यह से करके first वाला 4 लिखा है और last में कितना लिखा है 3 लिखा है दोने की multiply कर दो कितना आएगा 12 आएगा उसका square कर दो कितना आएगा 144 और 144 यहां पे ध्यान से देखना 144 लिखा हुआ है boxों में और वो कौन से हैं first और last को छोड़के बाकी 3 boxों के अंदर क्या लिखा है 144 ठीक है अब ऐसी हमारे क्या है हमारे second वाले को देखते है second वाले को तो second वाले क्या है first number है 8 ठीक है third वाला देखते है first number है 5 second last number है 3 5 और 3 के multiply करा है तो कितना आएगा 15 and 15 का square करेंगे तो कितना आएगा 225 और 225 आपको दिख रहा है यहां पर लिखा हुआ है यह रहा तीन box में ठीक है तो logic simple सा है समझ में आ गया होगा यानि first number 8 है last number है 2 दोने की multiply कर देंगे कितना आजाएगा हमारा 16 आजाएगा and 16 का जो square होगा वह कितना होता है 256 तो देखे 256 तीन box में लिखना है 2 यह रहा और last में 6 है बीच में 5 नहीं है तो next बहुत ही ज़्यादा अच्छा question यह भी है देखे इन चार नंबर से 61 कैसे आएगा बहुत अच्छा है यानि जो 5 वाला है यह वाला जो second number 3 जो है इसको डाल देंगे power में ठीक है ऐसी उपर वाला 8 है और जो नीचे वाला 2 है उसे डाल देंगे power में फिर दोनों को क्या करन है ठीक है simple सा है ठीक है तो यह हमें करना है 5 की power हो जाएगा 3-8 की power 2 5 की power 3 मतलब क्या होता है 125 और माइनस 64 को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा 61 आ जाएगा तो logic आपको समझ में आगया ठीक है यानि हमारा 2 लिखा है 2 की power कितना हो गया 5 ठीक है 2 की power 5 second वाले दिखिंगे यासी 2 की power 5 हो गया और माइनस हमारा 4 की power 2 तो 2 की power 5 कितना होता हमारा 2 की power 5 होता है 32 और माइनस 4 की power 2 कितना होता 16 तो टोटल हमारा क्या है 16 आगया ठीक है ऐसी अब लास्ट वाले में जिसमें find करना वो देखते हैं 7 लिखा है और 3 लिखा है तो यह 3 जाएगा इसके power में तो 7 की power कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा ठीक है 7 की power 3 माइनस 18 के power में जाएगा 2 और 18 का square power 2 तो 7 की power 3 कितना होता है 7 की power 3 होता है 3 4 3 और माइनस 18 की power 2 यानि 18 का square कितना होता है 3 24 अगर दोनों को minus करेंगे तो कितना आ जाता हमारा 19 हमारा आ जाएगा जो कि हमारा answer और हो जाएगा 19, यानि option number C हमारा right हो जाएगा, ठीक है, बहुत अच्छा logic था, ठीक है, next दीखते है, 2 multiply 3 करके minus 1 आ रहा है, 3 multiply 4 करके minus 5 आ रहा है, ऐसी हमें करते करते, 6 multiply 9 करके क्या आएगा, ठीक है, इसका logic भी अच्छा है, 2 और 3 से minus 1 कैसे आएगा, अगर हम 2 और 3 को एक ब multiply कर दे, और फिर दोनों को क्या कर दे, minus कर दे, यानि 5 minus 6 तो क्या जाएगा, minus का 1, ऐसी same logic सभी में करना है, ठीक है, second वाले को भी देख लेता है, ऐसी, सही हो रहा है नहीं हो रहा, 3 और 4 को एक बार क्या कर दो, plus कर दो, कितना आएगा, 7, 3 और 4 को एक बार multiply कर दो, कितना आ तो यह क्या गरना है, समझ में आ गया, 6 और 9 को add कर दो, क्या आएगा, 15, 6 और 9 को multiply कर दो, कितना आएगा, 54, और दोनों को क्या कर दो, minus कर दो, कितना आएगा, दोनों को minus करेंगे, तो कितना आएगा, 39, वो भी किसके, minus के, यानि B वाला option हमारा, right हो जाएगा, ठीक है, जैसे ही अगर हमारा sign, सबसे पहले जो circle है, वो mirror में same रहेगा, ओके, यह सही है, ठीक है, इसमें कोई doubt नहीं है, तो circle अगर यहाँ पे है, तो इधर जाएगे, तो circle पहले पे आएगा, ठीक है, यह भी सही है, यहाँ पे circle नीचे चले जाएगा, तो यह तो हटा दो, यहाँ नहीं कहीं, यह वाला position देखो, यहाँ पे, ऐसे करके कहाँ पे हो रहा है, c वाले में हमारा हो रहा है, ठीक है, तो c वाले में हो रहा है, तो right हमारा कौन सा हो जाएगा, c वाला हो जाएगा, इसमें हमारा opposite हो रहा है, नहीं होगा, तो 3 हमारे हट गे, तो c वाला हमारा right हो ठीक है next question की बात करते है next हमारा क्या होगा ठीक है next हम्होंाई बताना है यह वाला Be यहां पे भी लाइन अंदर आ गई गलत होगे यहां पे भी अंदर आ गई गलत होगे तो यह वाला मारा राइट हो जाएगा ठीक है अब बताना फ्रेंड वीडियो कैसे लगी अच्छे लगी तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरू करेगा धन्यवाद बहुत बहुत वीडिय टेकने क्लेब